दोस्तो, स्पेस कम्यूनिकेशन करना एक बहुत बड़ी चुनोती बनती जा रही है जैसे जैसे अर्थ से बाहर जाने वाले अंतरिक्षियान चंद्रमा के बाद अब मार्स तक पहुँचने लगे है सुदूर अंत्रिक्स में कम्मिनिकेशन करना एक बड़ी चुनोती बनती जा रही है इस चुनोती से निपटने के लिए नासा एक न्यू टेकनिक डिस्कवर की है इसके बारे में इस वीडियो में बत्ता आने वाले है तो बीना स्किप किये इस वीडियो को पूरा देखना हेलो दोस्तो मैं हूँ आपका दोस्तोर होस्ट द्रू और आप देख रहे हैं मेरी यूट्यूब चैनल इंसाइड स्पेस फेक्ट्स चलिए दोस्तो शूरू करते हैं इस टेक्निक से स्पेस कम्यूनिकेशन में करांती आ सकती है नासा इसके लिए अगले महीने लेजर कम्यूनिकेशन रिले डेमोंस्टेशन यानि इस मिशन को 4 डिसेंबर 2021 को फ्लोरिडा के केप केनावेरल स्पेस फॉर्स टेशन से लोंच किया जाएगा यह कम्यूनिकेशन फिलहाल उप्योग में लाई जा रही रेडियो वेवस से हाई प्रिक्वेंसी से काम करेगा अभी रेडियो वेवस से ही स्पेस एजन्सी प्लानेट या सन की और जा रहे स्पेस मिशन से कम्यूनिकेशन करते है लेजर कम्यूनिकेशन रिले डेमोंस्टेशन ओप्टिकल कम्यूनिकेशन में केपेबिलिटी बढ़ाएगा उससे स्पेस में कम्यूनिकेशन करने वाली बेंड बीच में इंक्रिमेंट होगा इससे इंस्टुमेंट का सेफ और वेट डिक्रीज होने के साथ उनके संचालन के लिए रिक्वर्ड एनर्जी में भी कमी लाई जा सकती है इस अभियान स्पेस टेस्ट पोग्रम सेटलेट 6 स्पेस मिशन से लौंच किया जाएगा जो USA की रक्षा उभर के स्पेस टेस्ट पोग्रम का में मिशन है लेजर कम्यूनिकेशन का पर्फोमन्स एंड टू एंड लेजर रिले सिस्टम होगा जो दिखाई न देने वाली इंड लेजर के जरिया डेटा का ट्रांसफर करेगा इसकी स्पीड करीबन 1.2 गीगाबैट पर सेकंड की होगी जिससे की अर्च से उसकी जियो सिंक्रोनस उर्बिट के बीच कम्यूनिकेशन बेटर हो सकेगा जिसके बाद डेटा इंफराइड लेजर के माध्यम से प्रसारित किया जाएगा यह डेटा पहले रेडियो वेउस द्वारा मिशन ओप्रेशन सेंटर से स्पेस में बेजा जाएगा उसके बाद लेजर कम्यूनिकेशन रिले डेमोस्टेशन मिशन ओप्टिकल सिगनल से वापस और स्टेशन पर बेजेगा नसाक्त साइंटिस का मनना यह है इस मिशन में बड़ा फाइदा होने वाला है 1983 से कम्यूनिकेशन रिले सेटेलाइट पर काम कर रहा है जब पहला ट्रेकिंग एंड डेटा रिले सेटेलाइट लोंच किया गया था यह मिशन ओप्टिकल सिगनल के जरिये बहुत तेजी से आकड़े डाउनलड करेगा यह साल 2013 के लुनार लेजर कम्यूनिकेशन डेमोस्टेशन की दरों की कमपेरिजन में दो गुनित दर होगी जिसमें चंद्रमा से करीबन 622 मेगा बीट्स पर सेकंड की गती से ओप्टिकल सिगनल आये थे इस बार इंजिनियर लेजर कम्यूनिकेशन रिले डेमोस्टेशन मिशन से केलिफोनिया के माउंटेन और हवाई के हेलिकल में सिगनल हासिल कर सबेंगे अंत्रिक्स कितना विशाल और कई किलोमेटर में फैला हुआ है इसमें स्टार, प्लानेट, गेलेक्सी, ब्लेक होल और कई ऐसे अबजेक्ट है जिसमें कोई ना कोई राज छुपा होता है साइंटिस्ट आये दिन नए नए एक्स्परिमेंट के जरीए प्रमान के अंसूलज रहोस्यों से परदा उठाने की कोशिस करते है और हमारी पुथवी से बाहर कई पर लाइफ की पोसिबिलेटी के बारे में खोजते रहते हैं तो आप सब इनके बारे में जनना चाहते हो तो आप हमारी चैनल से जुड़े रहे और आज का वीडियो आपको कैसा लगा ये कोमेंट करके बताए और वीडियो पसंद आया हो तो एक लेक तो बनता है मेरे दोस्त तो वीडियो को लाइक कीजिए और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फेमिले में ज्यादा से ज्यादा शेर कीजिए एसे ही इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ फिर मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए Have a good day, take care yourself जाए है